Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं Hyderabadi Shadiyon Wali Chicken Harees की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये रेसिपी की रिक्वेस्ट की गई थी, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम 500 ग्राम गेहूँ ले लिया है मैंने। इसको मैं ग्राइंडर में थोड़ा सा पल्स करूँगी। इसकी जगह आप गेहूँ का दलिया भी ले सकते हैं, लेकिन इस तरह से बनाने से harees बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनती है, तो मैं इसी तरह से पसंद करती हूँ बनाना। तो मैंने दो कप गेहूँ को इस तरह से ग्राइंडर में हल्का सा पल्स कर दिया है। अब हम इसको धो के भिगा के रखेंगे। कम से कम चार से पाँच घंटे तक गेहूँ का भीगना बहुत ज़रूरी है, इससे मज़ेदार बनेगी harees. और साथ में एक मुट्ठी माश की दाल यानी उड़द की दाल को हम धो के साथ में भिगा के रखेंगे गेहूं के साथ में। अब देखिए चार पाँच घंटे के बाद में ये गेहूं जो है बहुत ही अच्छे से भीग गया है। तो अब हम इसको पॉट में ऐड कर देंगे। देखिए काफ़ी अच्छे से ये फूल गया है और गेहूं भी थोड़ा सा नरम हो गया है। अब हम इसमें जो हमने माश की दाल भिगा के रखी थी वो ऐड कर देंगे। इससे ऐड माश की दाल ऐड करने से इसमें स्टिकीपन आएगा। जो harees में जो स्टिकीनेस होती है वो इसी की वजह से आती है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 500 ग्राम toned milk. Toned milk add करना है गरम करा हुआ। तो बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि दूध क्यों डालना है, तो ये दूध रेसिपी का हिस्सा है, आप डालना चाहें तो डालें, इससे अच्छी बनेगी, रिच बनेगी harees. अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो आप पानी यूज़ कर सकते हैं। साथ में मैंने हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है हाफ टी स्पून और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करके इसे मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे जब तक कि ये गेहूँ और माश की दाल जो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाती। इसके साथ में मैंने 500 ग्राम तेल गरम कर लिया था और इसमें तीन मीडियम साइज़ की प्याज को फ्राई करके निकाल लिया है इसी पॉट में। और पॉट में से मैंने थोड़ा सा ऑयल साइड में निकाल लिया है और उसमें अब हम पॉट में गरम मसाले ऐड करेंगे। तो सारे गरम मसाले मैंने यहाँ पे नोट कर दिए हैं। आठ इलायची, आठ लौंग, two teaspoon black pepper powder, black pepper, one teaspoon Kabab Chini, एक इंच की Cinnamon Stick और दो Bay leaf हैं। अब मैंने दो किलो chicken ऐड किया है और साथ में हरी मिर्ची है 200 ग्राम। chicken मैंने हड्डियाँ अलग करा ली हैं ताकि बाद में मुझे क्रश करने के लिए आसानी हो और हड्डियाँ ज़रूर डालनी है, इससे स्टॉक अच्छा बनेगा और harees मज़ेदार बनेगी। बोनलेस की अच्छी नहीं बनती harees. और साथ में मैंने इसमें two tablespoon ginger garlic paste, taste के हिसाब से नमक और हल्दी पाउडर ऐड किया है। जो रवा है उसमें मैंने ऑलरेडी नमक रवे के हिसाब से ऐड कर दिया है, तो सिर्फ ये गोश्त के हिसाब से नमक हमें ऐड करना है। अब हाई फ्लेम पर chicken को अच्छे से फ्राई करना है जब तक कि chicken का कलर जो है वो चेंज नहीं होता। आप देख सकते हैं मैंने chicken ब्रेस्ट और chicken के जो मोटे मोटे पीसेस होते हैं उसे बिल्कुल अलग करा लिया है ताकि बाद में जो गोश्त को हमने क्रश करना है उसमें आसानी हो जाए। देखिए अब हाई फ्लेम पर इसको अच्छे से मैंने भून लिया है गोश्त को। इस तरह से अच्छे से भून के पकाने से harees ज़्यादा मज़ेदार बनेगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो तीन ग्लास पानी मैंने ऐड किया है। वैसे तो ये दो किलो गोश्त है तो ये अपना पानी भी रिलीज़ करेगा, लेकिन हमें अच्छा खासा इसका स्टॉक चाहिए तो इसलिए मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया। अब इसको ढक के chicken के गलने तक पका लेंगे। इतनी देर में देखिए harees का दलिया जो है वो गाढ़ा होने लगा था तो इसमें मैंने और दूध ऐड कर दिया है। तो टोटल मैंने harees पकाते वक्त एक लीटर दूध यूज़ किया है। दूध डालने से harees जो है वो बहुत ही मज़ेदार, रिच, क्रीमी बनेगी। अब मैं, क्योंकि ये शादियों वाली रेसिपी है तो इसमें पोटली मसाला डलता है तो ये पोटली मसाला डाल रही हूँ। इसके सारे डिटेल्स मैंने यहाँ पे स्क्रीन पर ऐड कर दिए हैं। इसमें धनिया है, खस की काड़ियाँ हैं, बड़ी इलायची, ड्राई रोज़ पेटल्स और ड्राई जिंजर है। ये डालने से बहुत ही अच्छी मसाले की खुशबू आएगी harees में तो इसे बॉईल कर लेना है जब तक कि ये पानी हाफ नहीं हो, हाफ नहीं हो जाता। अब देखिए इतनी देर में जो हमारा दलिया है वो अच्छे से पक गया है तो इसको निकाल के अब हम ठंडा करेंगे और ग्राइंडर में पीस लेंगे। शादियों में इसे एक लकड़ी का स्पून की तरह होता है, एक औज़ार होता है, उसी से मैश किया जाता है, लेकिन घर में मुश्किल है तो मैं ग्राइंडर में ही पीस लूँगी। अब देखिए chicken भी हमारा काफ़ी पक गया है काफ़ी हद तक, तो इसे खुला रख के हम थोड़ा सा भून लेंगे। देखिए कितना अच्छा गल गया है chicken. इतना पकाना ज़रूरी है ताकि ये अच्छे से मज़ेदार बने harees. अब chicken को भी स्टोव की फ्लेम बंद करके ठंडा करेंगे और इसको भी हमने क्रश कर लेना है। तो अब देखिए इस तरह से हड्डियों को अलग करके जो गोश्त है उसको मैं अच्छे से क्रश कर लूँगी। इसे ग्राइंडर के जार में बिल्कुल नहीं पीसना है। अगर आप इसे ग्राइंडर में पीसेंगे तो ये बिल्कुल गोश्त जो है chicken एक पेस्ट की जैसा हो जाएगा और harees मज़ेदार नहीं बनेगी। अब देखिए इस तरह से मैंने गोश्त को, chicken को क्रश कर लिया है। हड्डियाँ मैंने रहने दी हैं, आप चाहें तो डिस्कार्ड कर सकते हैं। और जो chicken का पानी स्टॉक होता है वो डाल के मैंने इस तरह से दलिए को ग्राइंडर में पीस लिया है सारा और थोड़ा सा कनी मैंने बाकी रखी है। आप चाहें तो बिल्कुल पेस्ट बना लें दलिए का। अब chicken को और दलिए को, गेहूँ को हमने बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। अब हाई फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी गाढ़ी है। तो अब हमने जो पोटली मसाला हमने बॉईल करके रखा था वो हम इसमें ऐड करेंगे। तो जितना पानी मैंने डाला था उससे अब ये हाफ़ हो गया है। तो ये हाफ़ जो हो गया पानी जो, वो हम इसमें ऐड करेंगे। तो शादियों की जो harees होती है उसका फ्लेवर जो है इससे आता है, तो इसीलिए मैंने ऐड किया है। अगर आपने नहीं बनाया है, अगर आपके पास में पोटली मसाला नहीं है तो आप पानी गर्म करके ऐड करें, ठंडा पानी नहीं ऐड करना है, उससे बिल्कुल अच्छी नहीं बनेगी harees, एक किस्म की बो आएगी। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और हाई फ्लेम पर 10 से 15 मिनट तक हमने इस तरह से चम्मच हिलाते हुए पकाना है ताकि जो chicken और गेहूं है वो एक जान हो जाए। इससे harees मज़ेदार बनती है। बहुत ही अच्छा इसको बॉयल आना चाहिए और इस तरह से इसे पकना चाहिए। इससे स्टिकीनेस होगी और जो harees का असली फ्लेवर है वो आ जाएगा। अब लास्ट में मैंने थोड़ा सा दूध और डाल दिया है ताकि ये थोड़ी सी पतली हो जाए harees. इसकी कंसिस्टेंसी परफेक्ट हो गई है और देखिए अब कलर भी चेंज हो गया है, harees काफ़ी अच्छे से पक गई है। जो तेल जो मैंने बचा के रखा था वो मैंने अच्छे से बॉईल करके इसमें ऐड किया है। हॉट ऑयल डालना ज़रूरी है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब देखिए थोड़े से काजू मैंने फ्राई किए हैं, तली हुई प्याज है, कोरिएंडर लीफ, मिंट लीफ है और ड्राई रोज़ पेटल्स। तो बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे कि सूखा गुलाब कहाँ से मिला है। तो जहाँ पे शादियों वाला सामान मिलता है हैदराबाद में, उन्हीं उन्हीं दुकानों पे ये ड्राई रोज़ पेटल्स मिलते हैं। इसे इसे harees में डाला जाता है शादियों में, तो इसलिए मैं भी ऐड कर रही हूँ। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। harees काफ़ी अच्छे से पक गई है तो स्टोव की फ्लेम बंद कर सॉरी लो कर दें और पाँच मिनट के लिए इसे हम दम पे पका लेंगे ताकि सारे फ्लेवर्स जो हमने डाले हैं मसाले उसके एक जान हो जाए harees में। अब harees बनकर बिल्कुल तैयार है। लास्ट में हम इसमें घी ऐड करेंगे, असली घी डालना है, इससे harees का टेस्ट एक लेवल और ऊपर चले जाता है। और कोतमीर पुदीना डाल के गर्मा गर्म harees को सर्व कर देंगे। तो harees जो है वो गरम गरम सर्व की जाती है, नहीं तो ठंडी होगी तो फिर ये गाढ़ी हो जाएगी। तो सर्व कर देंगे टेस्टी chicken harees. मेरी मटन harees को इतना प्यार देने के लिए थैंक यू सो मच. मेरी chicken harees को भी इसी तरह से पसंद कीजिए, लाइक कीजिए। और देख सकते हैं आप कितनी मज़ेदार बनी है। तो इसको मैंने अच्छे से गार्निश कर दिया है और साथ में घी डाल के इसको अब हम सर्व कर देंगे गर्मा गर्म। तो ये टेस्टी chicken harees की रेसिपी रमज़ान में ज़रूर ट्राई कीजिए और रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको harees की रेसिपी पसंद आएगी और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching. देखिए कितनी स्टिकी harees हमारी बनकर तैयार हुई है।